नमस्कार, आप सभी का मेरे किचन में स्वागत है। आज मैं जो रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ वह है टूटी फ्रूटी या चेरी भी जिसे कहते हैं। हम देखते हैं कि हम कैसे बनाएंगे, जो कि वेस्ट मटेरियल से हम इसे बनाएंगे कि कैसे वेस्ट मटेरियल जो कि हम फेंक देते हैं उसे हम यूज़ करके कैसे हम टूटी फ्रूटी बना सकते हैं। तो देखते हैं कि इसके लिए हमें क्या सामग्री चाहिए। यह तरबूज के छिलके हैं। तरबूज हम खा लेते हैं और छिलके हम फेंक देते हैं, पर आज हम इन्हीं छिलकों से टूटी फ्रूटी बनाएंगे। तो इसे हमने सिर्फ सफ़ेद वाला हिस्सा लेंगे, तो इसका जो रेड हिस्सा है वह सारा निकाल देंगे आगे से, और पीछे से भी इसको चाकू से छील देंगे। तो इसका पूरा पीछे का हिस्सा भी निकाल देंगे और आगे का भी हिस्सा पूरा निकाल देंगे, यानी कि सिर्फ हम सफ़ेद हिस्से को ही टूटी फ्रूटी बनाने में काम में लेंगे। तो आप ये चाकू से आगे का हिस्सा जो कि रेड रेड दिख रहा है वह भी निकाल देना है, और पीछे से Green जो दिखता है वह भी निकाल देना है। सिर्फ हमें यही हिस्सा वाइट वाला ही काम में लेना है। वन बाय वन ऐसे ही हमें सभी तरबूज के छिलकों को छिल लेना है और ऐसे बारीक बारीक शेप इनको दे देनी है। वन बाय वन आप सभी को ऐसे ही काट लेंगे। तो ये मैंने सभी ऐसे ही तरबूज के छिलके काट लिए हैं। दूसरे साइड में मैंने फ्राई pan में पानी डाला था। जब पानी गर्म हो चुका था, ये सभी टुकड़े थे, इनको मैंने ऐसे ही काट कर तैयार कर लिया है। अब मुझे क्या करना है, इस गर्म पानी में जैसे ही पानी में उबाल आएगा वैसे ही ये टुकड़े इसमें डाल दूंगी। तो ये मैंने सभी इसके अंदर डाल दिए हैं। अब इन्हें अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और फिर इन्हें हम ढककर छोड़ देंगे। कम से कम इनको पकने में दस मिनट लगते हैं। तो ये एकदम ट्रांसपेरेंट दिखने लग जाते हैं। दस मिनट बाद में आप देखेंगे, देखिए इनका इनका जो कलर है वो चेंज हो चुका है, सब ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं। और हम इन्हें हाथ से भी चेक कर सकते हैं। जब तक आपको लगे कि ये नहीं पके तब तक आप इन्हें पकने देना। अब ये पक चुके हैं, अब इन्हें हम छलनी से छान लेंगे। तो इसका सारा पानी निकाल देंगे और थोड़ी सी देर के लिए हम इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए, ये सारे ट्रांसपेरेंट हो चुके हैं, ये पक भी चुके हैं। अब फ्राई pan में एक बड़ा बाउल चीनी का लिया है। आप तरबूज के हिसाब से भी चीनी का यूज़ कर सकते हैं। उसमें मैंने एक बड़ा ग्लास पानी का डाला है। अब हमें सिर्फ चीनी को घुलने देना है। इसे ढक देंगे तो चीनी जल्दी घुल जाएगी। जैसे ही पानी में चीनी घुल जाए और थोड़ा सा उबाल आ जाए, देखिए थोड़ा सा उबाल भी आ चुका है, चीनी घुल चुकी है। वैसे ही हम ये तरबूज के जो सारे टुकड़े जो हमने उबाले थे वह इस चाशनी में डाल देंगे और इन्हें दस मिनट तक चाशनी में ऐसे ही पकाना है। गैस की फ्लेम को थोड़ा तेज़ ही रखेंगे और 10 मिनट तक जब तक कि ये चाशनी जितनी दिख रही है उससे आधी हो जाएगी तब तक इसे ऐसे ही पकाते रहेंगे।
दस मिनट बाद देखेंगे चाशनी आधी हो चुकी है, यह पक चुके हैं। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब चाशनी सहित मैंने इन्हें पांच बाउल में डाल दिया है। सब में चाशनी है और चाशनी के साथ मैंने इन्हें बराबर पांच भागों में बांटा है और इसके साथ मैंने इनमें पांच कलर भी डाल दिए हैं। आप अपनी इच्छा अनुसार इसमें कलर का यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें जो कलर यूज़ कर सकते हैं, जैसे रेड चेरी मुझे पसंद है तो मैंने दो में रेड चेरी रखी है, एक में Yellow रखा है, एक में Green रखा है। आपको जो भी चेरी ज़्यादा पसंद हो आप उसमें ज़्यादा कलर यूज़ कर सकते हैं और जो कम हो उसमें आप कलर कम कर सकते हैं। तो जैसे मैंने रेड चेरी के ज़्यादा रखे हैं, Green का मैंने कम रखा है, Yellow का कम रखा है और Orange का भी कम ही रखा है। तो आपको जो भी कलर पसंद है आप उसके अनुसार चाशनी में इन्हें डबोकर छः घंटे के लिए ऐसे ही इन्हें छः घंटे तक रहने देना है। छः घंटे बाद देखिए इनमें कलर आ चुके हैं। तो छः घंटे बाद हम इन्हें सबको छलनी से छान लेंगे और पेपर पर निकाल देंगे अलग-अलग सुखाने के लिए। तो ये देखिए मैं वन बाय वन इनको छलनी में छान रही हूँ और ऐसा एक पेपर आप भी ले सकते हैं और इन्हें हम सभी पेपर पर ऐसे लाइन वाइज अच्छे से डाल देंगे और इन्हें धूप में हम कम से कम डेढ़ दिन के लिए तो इन्हें सुखाना ही होगा। एक दिन में ही नहीं सूखते, कम से कम डेढ़ दिन इन्हें सुखाने में लगता है। इन्हें अच्छे से बिछा देंगे तो एक वन बाय वन सभी कलर निकाल कर थाली में पेपर लगाकर आप सभी को ऐसे ही रखकर इन्हें धूप में सुखाने के लिए डेढ़ दिन के लिए रखेंगे या फिर पंखे के नीचे। ये मैंने सभी को सुखाने के लिए बिछा दिया है पेपर। ये देखिए डेढ़ दिन बाद चेरी बनकर एकदम तैयार है। ये पांच कलर में मैंने चेरीज बनाई है। इनका यूज़ आप आइसक्रीम में, केक में या फिर बिस्किट्स में बच्चों को बहुत पसंद होती है। इनको एयर टाइट डब्बे में बंद करके रखना है और फिर हम इन्हें यूज़ कर सकते हैं। पर इनको एयर टाइट डब्बे में जब भी बंद करके रखेंगे जब ये एकदम से सूख जाएंगी। तो अब ये एकदम से सूख चुकी है। अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें और साथ में सब्सक्राइब भी ज़रूर।